Hello and welcome back to Asset Guide YouTube channel. आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगा एक ऐसी इन्फॉर्मेशन जिसमें आप रेगुलर पैसिव इनकम ले सकते हैं। दस परसेंट तक आपको मिलेगी साल में चार बार, और इसके साथ साथ आपको यहाँ पर तीस से चालीस परसेंट तक का एनुअल ग्रोथ भी देखने को मिलेगा। यानी कि आपको वन टाइम इन्वेस्टमेंट करना है, उसके बाद साल में चार बार आपको वहाँ से सैलरी के टाइप में इनकम मिलेगी, यानी कि चार बार इनकम मिलेगी। और ये चार बार में इनकम आपके इन्वेस्टमेंट का दस पॉइंट सत्तानवे परसेंट होगा। साथ ही साथ यहाँ पर आपको तीस से चालीस और पैंतालीस परसेंट तक एनुअल ग्रोथ भी देखने को मिलेगी, यानी कि आपके फंड से ना हुई, आपके फंड से आपको इनकम भी आएगी, साथ ही साथ आपके एसेट में ग्रोथ भी होगी, यानी कि आपका इन्वेस्टमेंट बढ़ेगा भी, और वो भी चालीस परसेंट तक बढ़ेगा। और इस, इस जो इन्फॉर्मेशन है इसका बेसिस तो जो हम बात कर रहे हैं इस ये और भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है क्योंकि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने भी इसको ख़रीदा हुआ है। तो क्या है कंपनी का बिजनेस मॉडल, वो आज हम देखेंगे। बिजनेस से आपको क्या बेनिफिट होगा, किस तरीके की आप इनकम कर पाएंगे, ये सारी चीज़ें आज हम देखेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको मैं कंपनी के बारे में और ज़्यादा डिटेल देता हूँ। पहले मैं आपको कंपनी की थोड़ी सी एक छोटी प्रेजेंटेशन दिखाता हूँ। प्रेजेंटेशन में आपको मेन पॉइंट्स कवर करूँगा, जैसे कि क्या प्रॉफिट है, किस तरीके से आपको इनकम होगी। इसके बाद मैं आपको कंपनी का बिजनेस मॉडल समझाऊंगा क्या है। उसके बाद हम फाइनेंशियल्स देखेंगे और हमने जो चीज़ें चीज़ों की बात की है, हम जो यहाँ पर डिस्कशन कर रहे हैं वो रियलिटी में कितना एग्जिस्ट करता है, वो सारी चीज़ें हम यहाँ पर हैंड टू हैंड में आपको क्रॉस चेक करके दिखाऊंगा। और फ्यूचर पोटेंशियल क्या है वो भी मैं बताऊंगा। और लास्ट में हम आपको दिखाऊंगा कि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के पोर्टफोलियो में ये शेयर जो है कहाँ पर एग्जिस्ट करता है। तो सबसे पहले मैं आपको प्रॉफिट डिटेल दिखा देता हूँ। तो आपको यहाँ पर मिलेगा दस पॉइंट सतानवे परसेंट डिविडेंड आपके इन्वेस्टमेंट पर, और ये इन्वेस्टमेंट ये डिविडेंड आपको साल में चार बार मिलेगा, यानी कि आपको आप जो इन्वेस्ट करेंगे आपके इन्वेस्टमेंट की जो पोर्टफोलियो रहेगी उसका दस परसेंट आपको साल में चार बार सैलरी के तौर पर मिलेगा, डिविडेंड के तौर पर, गिफ्ट के तौर पर मिलेगा, प्रॉफिट के तौर पर मिलेगा। इसके साथ साथ आप जो तीस परसेंट इसने इंक्रीमेंट दिया है पिछले एक साल में, यानी कि आपका एसेट जो है वो भी तीन तीस परसेंट बढ़ेगा। यानी कि अगर मान लीजिए कि आप एक लाख रुपए इन्वेस्ट करते हैं तो एक साल के अंत में आपके एक लाख तीस हज़ार रुपये हो चुके हैं पिछले साल इन्वेस्ट करने वालों के। और जो लगातार पिछले पाँच साल से होल्ड किए हुए हैं तो उनका पोर्टफोलियो यहाँ पर रेगुलरली पैंतालीस परसेंट के हिसाब से बढ़ रहा है, यानी कि पाँच साल पहले अगर आपने इन्वेस्ट किए हैं तो आपका यहाँ पर फोर्टी फाइव परसेंट इंक्रीज हो गया है। तो ये जो कंपनी है इसका जो शेयर है आपको रेगुलर पैसिव इनकम का एक सोर्स है, आपको रेगुलर पैसिव इनकम जनरेट करके देता है। और ये कॉन्फिडेंशियल है क्योंकि यहाँ पर प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने इन्वेस्ट किया है। साथ ही साथ काफ़ी जो बड़े शेयर होल्डर्स हैं, इन्वेस्टर्स हैं, वो भी इसको रिकमेंड करते हैं। और अभी मैं आपको इसका बिजनेस मॉडल बताता हूँ तो आपको बाकी चीज़ें भी खुद ब खुद समझ में आ जाएंगी। और फिर हम इनके फाइनेंशियल्स और इनका ट्रैक रिकॉर्ड देखेंगे, साथ ही साथ इनके डिविडेंड की हिस्ट्री भी देखेंगे। तो चलिए कंपनी के बारे में जान लेते हैं। कंपनी का नाम है Power grid corporation of India limited government power public sector company है और इनका जो मेन बिजनेस मॉडल है that is power distribution and power transmission. तो पावर ट्रांसमिशन आप देखते ही होंगे आज के टाइम पे आपको बड़े बड़े ग्रिड लाइंस दिखती हैं, क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी का यूज़ घर में एक सी एफ एल को जलाने से लगाकर ट्रेन को चलाने तक बड़ी सारी जो इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री है, सारी जो हमारी इंडस्ट्री है जितनी भी, वो सभी को रन करने के लिए एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है और एनर्जी को जनरेट करना इम्पॉसिबल नहीं है, लेकिन उसको ट्रांसमिशन करना काफ़ी चुनौतियों वाला काम होता है। जैसे कि आप अगर आप एक पावर हाउस लगाते हैं तो पावर हाउस से पावर तो जनरेट हो जाती है, लेकिन उसको अपने डेस्टिनेशन तक पहुंचाना एक बड़ी प्रॉब्लम रहती है। तो उसी प्रॉब्लम का solution power grid corporation of India provide करता है। ये पावर हाउस से कंज्यूमर तक, चाहे वो रेलवे लाइन हो, चाहे वो इंडस्ट्री हो, चाहे वो डोमेस्टिक हो, चाहे वो कमर्शियल हो, सभी तक ये पावर डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं और पावर का ट्रांसमिशन करते हैं। तो ये है इनका बिजनेस मॉडल, यानी कि ये पावर जनरेट नहीं करते, ये जनरेट एक सोर्स से जो पावर जनरेट होती है उसको उसके फाइनल डेस्टिनेशन तक पहुंचाते हैं, ट्रांसमिशन करते हैं। तो इनका रेवेन्यू रेवेन्यू जनरेट करने का प्रोसेस काफ़ी सिंपल है। ये जो पावर जनरेशन है, पावर जनरेशन यूनिट है, वहाँ से इलेक्ट्रिसिटी परचेज करते हैं और जो कंज्यूमर है, एंड कंज्यूमर है, उनको सेल करते हैं। तो इनके पास इनका जो एसेट है वो एकदम काफ़ी सिंपल है और काफ़ी रिलायबल है, यानी कि ये पावर को परचेज करते हैं और पावर को सेल करते हैं। यहाँ पर ये नहीं कि ये पावर हाउस बना रहे हैं वो सक्सेस होगा नहीं होगा, तो ये ये ऐसा नहीं है। यहाँ पर सिक्योरिटी पूरी है, क्योंकि ये ऑलरेडी जो पावर सोर्स चल रहा है, पावर हाउस चल रहा है, वहीं से पावर इलेक्ट्रिसिटी को परचेस करते हैं और आगे उसको ट्रांसमिशन करते हैं। अब हम इनके फाइनेंशियल चेक कर लेते हैं किस तरीके से उन्होंने पास्ट में परफॉर्म किया है। तो उसके लिए मैं आपको लेकर चलता हूँ टिकर टेप पर। साथ ही साथ मैं थोड़ा सा एनालिसिस आपको टिकर फिनोलॉजी से भी दिखाऊंगा और बाद में दिखाऊंगा कि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के पोर्टफोलियो में ये शेयर कहाँ पर एग्जिस्ट करता है। तो चलिए टिकर टेप की ऑफिशियल वेबसाइट पर चलते हैं, लेकिन उससे पहले आप देख लीजिए हमारा Disclaimer. और Disclaimer ये कहता है कि आप जो जितने भी ट्रेडिंग मार्केट हैं, चाहे वो क्रिप्टो करेंसी हो चाहे स्टॉक मार्केट हो, सभी they they are subjected subjected to market risk. और इसमें इन्वेस्ट करने से पहले आपका खुद का रिसर्च भी होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर आपको नुकसान भी हो सकता है। तो चलिए अब हम टिकर टेप की ऑफिशियल वेबसाइट पर चलते हैं। तो हम आ गए हैं टिकर टेप की ऑफिशियल वेबसाइट पर। यहाँ पर आप कंपनी का नाम चेक कर सकते हैं, power grid corporation of India limited, और ये पावर ग्रिड के नाम से है। दो सौ छब्बीस रुपये का इसका current price है। और अभी हम इनके ओवरव्यू देख लेते हैं। यहाँ पर एक मंथ का रिटर्न है निगेटिव में 5.52 परसेंट। लेकिन ईयर की अगर हम बात करें तो यहाँ पर 27.55 परसेंट का लास्ट ईयर का रिटर्न है इनका। और अगर हम फाइव इयर्स के रिटर्न की बात करें तो यहाँ पर 46.77 परसेंट चल चल रहा है, यानी कि आप इनका पूरा चार्ट भी देख सकते हैं किस तरीके से ग्रो किया है। तो यहाँ पर हमारे दो पॉइंट एकदम वेरीफाई हो जाते हैं कि एक साल में तीस परसेंट का रिटर्न और पाँच साल में फोर्टी सिक्स परसेंट वाला जो रिटर्न है वो यहाँ से क्लियर हो जाते हैं। अब हम बात करते हैं यूटिलिटी की। तो कंपनी पावर ट्रांसमिशन और पावर डिस्ट्रीब्यूशन का काम करती है। लार्ज कैप कंपनी है, यानी कि आपको इसमें कोई भी नुकसान होने वाला नहीं है। इनका मार्केट कैप एक लाख सत्तावन हज़ार तीन सौ इकतीस करोड़ का है और स्टॉक की रैंक जो है थर्टी टू है स्टॉक इंडेक्स में। लो रिस्क है, कोई रिस्क नहीं है। दूसरा, अब हम यहाँ पर डिविडेंड आप चेक कर सकते हैं, ten point nine seven percent dividend है जो कि आपको साल में चार बार मिलता है इंस्टॉलमेंट के तौर पर। तो ये काफ़ी बढ़िया चीज़ है। अब हम फाइनेंशियल देख लेते हैं। फाइनेंशियल में अगर सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर दो तीन जो इनकम स्टेटमेंट है वो दिखाते हूँ। पहला तो ये है कि पिछले पाँच ईयर में कंपनी का जो कंपनी की जो ग्रोथ है वो चौदह पॉइंट छब्बीस परसेंट हुई है, जबकि इस इंडस्ट्री की जो एवरेज ग्रोथ थी वो पाँच पॉइंट उनसठ परसेंट थी। यानी कि ये दुगने से, ये लगभग तीन गुना यहाँ पर इंडस्ट्री ग्रोथ जो है इसमें नज़र आई है। पिछले पाँच साल में जो कंपनी का मार्केट शेयर इंक्रीज़ हुआ है वो उनतीस परसेंट से लगाकर छियालीस परसेंट तक हुआ है। लास्ट ईयर में ट्वेंटी नाइन परसेंट और छियालीस परसेंट, तो आप ये भी चेक कर सकते हैं मार्केट शेयर इंक्रीज़। इसके साथ साथ आप अगर इंडस्ट्री की नेट इनकम की बात करें तो यहाँ पर पिछले पाँच साल में इनका जो ईयरली रेट है ग्रोथ का वो पंद्रह पॉइंट एक परसेंट है, जबकि इंडस्ट्री का एवरेज चौदह पॉइंट एक परसेंट है। तो ये कंपनी कितनी स्ट्रॉन्ग है फंडामेंटली ये आप यहाँ पर देख सकते हैं। अभी हम बात करते हैं इनकम स्टेटमेंट की। तो इनकम स्टेटमेंट में मैं आपको नेट इनकम ही दिखाता हूँ, क्योंकि बाकी चीज़ें तो आप खुद चेक करेंगे तो काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजन में पड़ जाएंगे। तो सबसे पहले बस मैं आपको यहाँ पर ईबिटा आप देख सकते हैं, ये अट्ठा दो हज़ार बाईस में इनकम थी चालीस करोड़ चालीस हज़ार पाँच सौ सत्रह करोड़, और नेट इनकम की बात करें तो ये सोलह हज़ार आठ सौ चौबीस करोड़ है। तो देखिए ईबिटा जो होती है ये वो खर्चे होते हैं कंपनी के, एक्सपेंडिचर होते हैं जो डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों में खर्च हो जाते हैं। तो ये आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं, जैसे पावर और फ्यूल कंजम्पशन कितना है, एम्प्लॉय की कॉस्ट कितनी यहाँ पर गई, selling and administrator administrative expense कितना है, ऑपरेटिंग एंड अदर एक्सपेंस कितना है, तो ये सारी चीज़ें रहती हैं। लेकिन नेट इनकम वो है जो इनका अपना नेट प्रॉफिट है, तो ये 2022 का है सोलह हज़ार आठ सौ चौबीस करोड़, और 2021 का था बारह हज़ार छत्तीस करोड़, 2020 का था ग्यारह हज़ार उनसठ करोड़, और उससे पहले था दस हज़ार तैंतीस करोड़। तो नेट इनकम आपने यहाँ पर चेक कर ली। अब हम चेक करते हैं बैलेंस शीट। बैलेंस शीट में देखेंगे एसेट और लाइबिलिटीज़। तो कंपनी के पास टोटल एसेट हैं 2021 में दो लाख पचपन हज़ार सात सौ छिहत्तर करोड़, और लाइबिलिटी की बात करें तो यहाँ पर एक लाख पिचासी हज़ार आठ सौ इकतीस पॉइंट पचपन करोड़ लाइबिलिटी है। तो एसेट और लाइबिलिटी का कंपैरिजन भी आप जो है चेक कर सकते हैं, जो कि काफ़ी सेटिस्फैक्ट्री है। तो यहाँ पर भी हमें ग्रीन सिग्नल मिलता है कंपनी के बारे में। कैश फ्लो की बात करें तो कैश फ्लो भी काफ़ी अच्छा है और 2022 में आपको उन्नीस हज़ार नौ सौ अड़तालीस पॉइंट साठ करोड़ का यहाँ पर कैश फ्लो देखने को मिला था पॉजिटिव। 2020 में उन्नीस हज़ार तीन सौ इकहत्तर का पॉजिटिव कैश फ्लो देखने को मिला था। तो यहाँ पर अब हमें कुछ भी देखने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि सारी चीज़ें फाइनेंशियली बहुत स्ट्रॉन्ग है। होल्डिंग पैटर्न की अब बात करते हैं तो यहाँ पर होल्डिंग पैटर्न भी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। प्रमोटर होल्डिंग 51% है, म्यूचुअल फंड 8.25% है, डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन का 7.77% है, फॉरेन इंस्टीट्यूशन 29.35% है, रिटेल एंड अदर्स केवल यहाँ पर 3.2% है। तो यहाँ पर देखिए कोई ऐसा भी पॉइंट्स ऐसा नहीं है जिसने इसमें इन्वेस्ट नहीं किया है, यानी कि कंपनी हर एक पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है और सेटिस्फैक्ट्री है, तभी आपको ये सारे इन्वेस्टमेंट देखने को मिल रहे हैं। साथ ही साथ आपको यहाँ पर इनका जो पैटर्न है वो टाइम वाइज कैसे चेंज हुआ है वो भी आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर म्यूचुअल फंड में भी कोई चेंज नहीं आया है। अगर हम फॉरेन इंस्टीट्यूशन की बात करें तो वो भी इन्वेस्टमेंट उनका बढ़ा है, कम नहीं हुआ है, यानी कि आगे का फ्यूचर भी एकदम स्ट्रॉन्ग है। कंपनी की अपनी जो प्रमोटर होल्डिंग है वो भी एकदम स्टेबल चल रही है। तो फंडामेंटली काफ़ी स्ट्रॉन्ग चीज़ें हैं। अब हम मेन अपने पॉइंट पर आते हैं और इनका डिविडेंड चेक करते हैं। तो डिविडेंड की बात करें तो यहाँ पर 10.97% का है। अगर आप एक हज़ार रुपये इन्वेस्ट करते हैं तो आपको डिविडेंड के तौर पर ही यहाँ से एक सौ नौ रुपये तिहत्तर पैसे पर ईयर मिलेंगे। अब मैं आपको दिखाता हूँ 2016 का डिविडेंड एक बार मिला है, अभी 2022 का, 22 में आपको पाँच रुपये पचास पैसे अभी तक डिविडेंड मिल चुका है एक बार। और 2021 अभी ये तीन बार और मिलना बाकी है। 2021 में चार बार डिविडेंड दिया गया था। तो 2021 में पहला डिविडेंड दिया था 8 मार्च को, जो कि चार रुपये था। दूसरा 8 सितंबर को तीन रुपये, बाईस दिसंबर को तीन रुपये और 22 दिसंबर को यहाँ पर चार रुपये डिविडेंड दिया गया था। यानी कि टोटल अगर हम बात करें तो ये हो जाता है चौदह रुपये पर शेयर डिविडेंड यहाँ पर मिला था। अब हम इसको लोड मोर करते हैं और पास्ट का डिविडेंड देख लेते हैं। तो 2020 में यहाँ पर तीन बार डिविडेंड दिया था, एक बार पाँच रुपये, एक बार चार रुपये और एक बार पाँच रुपये छियानवे पैसे, यानी कि छः रुपये, पाँच रुपये और चार रुपये। तो पंद्रह रुपये दो हज़ार बीस में भी डिविडेंड दिया गया था। 2019 की बात करें तो यहाँ पर भी आपको लोड मोर करके देखना होगा। 2019 में ढाई रुपये का डिविडेंड दिया था 19 अगस्त, पाँच रुपये तिरासी पैसे चौदह मार्च। और दिखाता हूँ इसके फंडामेंटल कि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया का ये स्टॉक है। The latest quarter result might not be available as they may file it later on. ठीक है, तो अब मैं यहाँ पर दिखाता हूँ आपको power grid corporation of India. तो यहाँ पर हम चलते हैं नीचे और ये आ गए हम power grid corporation of India. तो ये देखिए प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के पोर्टफोलियो में आपको देखने को मिलता है power grid corporation of India. और यहाँ पर आप टिकर फिनो, ये भी यहाँ से रेगुलर इनकम कर रहे हैं। तो अब आप समझ जाइए कि ये इस स्टॉक में कितना ज़्यादा पोटेंशियल है, क्योंकि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने इसको होल्ड किया हुआ है। अभी मैं आपको यहाँ पर सर्च करके दिखाता हूँ power grid corporation of India. Power grid corporation of India का टिकर फिनोलॉजी चार्ट खुल गया है डाटा। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये अदानी पावर, टाटा पावर, तो ये अदानी पावर टाटा पावर की कंपटीटर कंपनी है। तो ये था ओवरऑल ओवरव्यू कि आप किस तरीके से पैसिव इनकम जनरेट कर सकते हैं, यानी कि आपको वन टाइम इन्वेस्टमेंट करना है। यहाँ पर 226 का एक शेयर है, आप चाहें तो अपनी कैपेसिटी के अकॉर्डिंग कितना भी इन्वेस्ट कर सकते हैं, कितने भी नंबर्स ऑफ शेयर कर, परचेस कर सकते हैं। जितना ज़्यादा आप अर्निंग लेना चाहते हैं उतनी ज़्यादा यहाँ पर निवेश कर।